नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मैं स्वागत करता हूं अपने चैनल पे। उम्मीद करता हूं आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे। तो आज मैं आप सभी के सामने एक नया वीडियो लेके आ चुका हूं। आज मैं आप सभी को इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि आपको अगर Honda S P B S six twenty twenty model purchase करना है और वो भी आपको ई एम आई फाइनेंस करवाना है तो आप इस गाड़ी को कैसे ई एम आई फाइनेंस करा सकते हैं। आज मैं आपको इस वीडियो में इसलिए पूरी जानकारी दूंगा, आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे, आपको और क्या क्या अपने आइडेंटिटी प्रूफ देने पड़ेंगे, क्या क्या आपको और रिक्वायरमेंट होंगे। आज मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा। उससे पहले जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली सारी वीडियो का उनको लेटेस्ट अपडेट हमारे चैनल पर देखने को मिलते रहे। चलिए फिर शुरू करते हैं। अगर बात कर लें होंडा एस पी की या कोई भी आप गाड़ी फाइनेंस करना चाहते हैं, कोई भी कंपनी की कोई भी गाड़ी हो, तो अगर आप फाइनेंस करना चाहते हैं तो बिल्कुल करा सकते हैं। हम पर्टिकुलर एक होंडा एस पी की बात कर लेते हैं। मान लीजिए अगर मुझे होंडा एस पी या आपको भी अगर होंडा एस पी पसंद है और आपको इसको फाइनेंस करवाना है, लगभग इस गाड़ी की प्राइसिंग की बात कर लें तो मैं सोनभद्र उत्तर प्रदेश में रहता हूँ, वहाँ पे लगभग इसकी डिस्क वेरिएंट की प्राइसिंग लगभग ninety five ninety six thousand के आसपास है। तो हमें एक एवरेज नाइन्टी फाइव थाउजेंड लेके चलते हैं। हमको इसको टॉप एंड वेरिएंट चाहिए जो इसमें आपको डिस्क फ्रंट में देखने को मिलता है, हमको वो वेरिएंट कराना है और आप हमको यही कलर भी चाहिए जो आपको स्ट्राइकिंग ग्रीन कलर देखने को मिलता है, हमको ये कलर भी चाहिए और हमको डिस्क वेरिएंट भी चाहिए, हमको ये फाइनेंस करवाना है। तो हम कैसे करा सकते हैं, बिल्कुल ईजी वे में। तो पहली बात अगर हम डॉक्यूमेंट्स की बात कर लें, आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लग जाएंगे। आधार कार्ड, पैन कार्ड, आपका दो मेन चीज़ लगेगा। आपका इससे एड्रेस प्रूफ भी मिल जाएगा। उसके बाद आप जहाँ पे रहते हैं वहाँ का आपको कुछ एड्रेस प्रूफ देना पड़ेगा, मतलब आप उस घर पे रहते हैं, कुछ क्वार्टर अलॉटमेंट टाइप या कुछ आप। उसके बाद आपको पिछले छः महीने का आपका बैंक का स्टेटमेंट देना पड़ेगा, जो कि सबसे मस्ट रिक्वायर्ड चीज़ होती है। अगर आप मान लीजिए सैलरी पर्सन, आपको लगभग बीस से पच्चीस, तीस हज़ार, पचास हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलती है, तो आपको वो चीज़ें दिखानी पड़ेगी कि आपके छः महीने में जो बैंक स्टेटमेंट है, आपकी सैलरी जो आपकी क्रेडिट होती है, वो चीज़ आपको जो भी बैंक वाले आते हैं, वो चीज़ जो भी फाइनेंस कराने कंपनी आती है, वो बिल्कुल ही सब चीज़ें चेक करती हैं। बहुत लोग इजी तरीके से बता देते हैं कि ऐसा फाइनेंस करवा सकते हैं, वैसे फाइनेंस करा सकते हैं, लेकिन जो प्रोसीजर है वो बहुत लंबा है। आपको ये सारे लगभग पाँच से छः आपको डॉक्यूमेंट देने पड़ेंगे, उसके बाद जाके आपका फाइनेंस होगा। लगभग दो से तीन फोटो भी आपके लग जाते हैं पासपोर्ट साइज़। उसके बाद मान लीजिए अगर एक एग्जांपल ले लेते हैं, इस गाड़ी की pricing ninety five thousand rupees पड़ी है, मेरे पास बस बीस हज़ार रुपये है और कोई एच डी एफ सी या आई सी सी आई या कोई भी कंपनी है प्राइवेट, आप जानते हैं मैक्सिमम जगह आपको प्राइवेट ही कंपनी देखने को मिलेंगी, कोई भी गवर्नमेंट कंपनी आपको फाइनेंस करते हुए जल्दी देखने को नहीं मिलेगी। तो एच डी एफ सी या कोई भी आई सी सी आई बैंक है, कोई बैंक भी है, तो उनका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो ज़्यादा होता है। लगभग मान लीजिए हम एक एवरेज लेके चलते हैं बारह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है, हमको पंचानवे हज़ार रुपये का फाइनेंस करवाना है। जो हमारी होंडा एस पी है नाइन्टी फाइव थाउजेंड में हमको पड़ रही है, पंचानवे हज़ार रुपये में हमको फाइनेंस कराना, हम बीस हज़ार रुपये भी दे दे रहे हैं डाउन पेमेंट, मतलब बीस हज़ार रुपये दे के डाउन पेमेंट में गाड़ी ले जा रहे हैं। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए, मैं आपको एक एक चीज़ अच्छे से बता दूंगा। तो उसके बाद बात कर लें तो अगर हम पंचानवे हज़ार की गाड़ी पड़ी है, हमने बीस हज़ार रुपये दे दिया तो हमारा पचहत्तर हज़ार रुपये बच गया, जो कि हमारा लोन अमाउंट आ जाएगा। उसके बाद उसको हम चाहते हैं कि हम उसको दो साल में आराम से पे करें, मतलब चौबीस महीने। तो चौबीस महीने में उसकी जो पचहत्तर हज़ार है वो किस्त बढ़ जाएंगी। उसके बाद बात करें तो अगर कैलकुलेट कर लें उसके हिसाब से तो आपका जो पर मंथ आएगा आपको लगभग तीन हज़ार पाँच सौ अड़तालीस रुपये।
Three thousand five hundred forty eight rupees. तीन हज़ार पाँच सौ अड़तालीस रुपये आपको हर महीने पे करना पड़ेगा। मतलब आपके हर महीने एक तारीख को, दो तारीख को आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक वो डिडक्ट हो जाएगा वो अमाउंट जो भी आप अपने अकाउंट उसमें लगाए होंगे, आपकी आप पासबुक जो होता है वो मेन होता है, बैंक स्टेटमेंट जो होता है छः महीने का, कि आपकी सैलरी हुई, आती हुई हो, तभी आपको फाइनेंस भी होता है, नहीं तो और भी बहुत केसेस में फाइनेंस होती ही नहीं गाड़ी, आपको पता ही होगा। फाइनेंस कराना बहुत का, काम झाम का प्रोसेस है, आपको थोड़ा टाइम इसमें वेस्ट होता है और आपको फाइनेंस के लिए आपको सारे डॉक्यूमेंट भी आपके ओके चाहिए होते हैं। अगर उसमें आपका कोई भी डॉक्यूमेंट में कोई भी इशू है तो आपका फाइनेंस नहीं करेगी कंपनी, मना कर देते हैं लोग सीधे ही फाइनेंस करने से। नहीं तो अगर आपको थोड़ा सा अगर फाइनेंस ज़्यादा मजबूरी तो उनको थोड़ा पैसे भी खिलाने पड़ सकते हैं। तो आप कमेंट में जरूर बताइएगा कि अगर आपने गाड़ी फाइनेंस कराई कराई है अभी कुछ टाइम पहले तो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना पे करना पड़ा है, कैसे आपकी गाड़ी फाइनेंस हुई, क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट लगे हैं। अगर आपने होंडा एस पी कराया तो इसका भी बताइएगा कि लगभग दो से चार लोगों ने मुझे पूछा कि अगर हमको होंडा एस पी कराना है तो वो कैसे फाइनेंस करा सकते हैं, इसलिए मैं आपके लिए एक डिटेल्ड वीडियो लेके आ गया। उसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं। तो पंचानवे हज़ार गाड़ी थी, आपने बीस हज़ार रुपये दे दिए, पचहत्तर हज़ार रुपये का आपका लोन बना। उसके बाद मैंने आपको बता दिया तीन हज़ार पाँच सौ अड़तालीस रुपये, पैंतीस सौ अड़तालीस रुपये हर महीने अकाउंट से कट जाएंगे एक से दो तारीख के बीच में। उसके बाद कर लें तो अगर आपको जो एक्स्ट्रा पे करना पड़ा तो दस हज़ार एक सौ तिरपन रुपये आपको उसी टाइम जो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो आपका एक्स्ट्रा लग जाएगा। उसके बाद आप मान के चलिए लगभग एक हज़ार से लेकर पाँच हज़ार रुपये तक का आपको एक्स्ट्रा चार्जेस भी पे करने पड़ सकते हैं। हर कंपनी के प्रोसेसिंग चार्ज, ये चार्ज, वो चार्ज एक्स्ट्रा होते ही होते हैं। तो आपको ये चीज़ हमेशा ध्यान रखनी है कि जो एक्स्ट्रा प्रोसेसिंग चार्ज होते हैं वो भी आपको आपको ही पे करने पड़ते हैं। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। उसके बाद आपको लगभग दस हज़ार एक सौ तिरपन रुपये अगर हम प्रोसेसिंग चीज़ को हटा दें, प्रोसेसिंग चार्ज जो हो वो चाहिए हटा दिए, साइड कर लीजिए, तो आपने जो पचहत्तर हज़ार रुपये का फाइनेंस लोन लिया उसके लिए आपको दस हज़ार एक सौ तिरपन रुपये चौबीस महीने आपके एक्स्ट्रा जाएंगे। मतलब जो इंटरेस्ट होता है, जो एक्स्ट्रा इंटरेस्ट लगेगा, एक्स्ट्रा चार्जेस जो होते हैं इंटरेस्ट के, वो आपके दस हज़ार एक सौ तिरपन रुपये। मतलब आपको टोटल पे करना पड़ेगा पचासी हज़ार एक सौ तिरपन रुपये आपको पे करना पड़ेगा, eighty five thousand one hundred fifty three rupees. जो आपने पचहत्तर हज़ार रुपये का लोन अमाउंट लिया था दो साल के लिए, चौबीस महीने के लिए, उस पर आपको तो आपको उसकी जगह पचासी हज़ार एक सौ तिरपन रुपये पे करना पड़ेगा। और हर महीने जो आपके अकाउंट से पैसे डिडक्ट होंगे चौबीस महीने के लिए वो होगा पैंतीस सौ अड़तालीस रुपीज़। उसी में जो आपका दस हज़ार एक सौ तिरपन रुपये जो आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ा, जो एक्स्ट्रा चार्जेस है वो आपके कट जाएंगे। और बाकी जो प्रोसेसिंग चार्ज लगता है वो हर कंपनी का डिफर करता है, अलग अलग लगभग पाँच सौ से लेकर पाँच हज़ार दो हज़ार तक के भी प्रोसेसिंग चार्ज लग जाते हैं। तो वो डिपेंड करता है आप किस कंपनी से करा रहे हैं। और अभी दिवाली का टाइम चला तो बिल्कुल हो सकता है जो रेट ऑफ इंटरेस्ट वो कम कर दिया गया, लगभग आठ परसेंट सात परसेंट कर दिया गया कि बजाज और हीरो ने लगभग सात परसेंट तक का इंटरेस्ट कर दिया है। और जो होंडा का शोरूम है वहाँ पे प्राइवेट कंपनी कर रही है तो लगभग वहाँ पे आठ से नौ दस परसेंट का आपको इंटरेस्ट है, लेकिन तभी मैंने आपको मैक्सिमम बारह परसेंट का बताया है। तो यही था फ्रेंड्स, अगर आप कोई बाइक फाइनेंस कराना चाहते हैं तो बिल्कुल करा सकते हैं। आपको मैंने डिटेल में बता दिया कैसे फाइनेंस करा सकते हैं। Passbook, PAN card, Aadhaar card और भी जो आपके रेसिडेंस प्रूफ, मतलब आपके घर का एड्रेस प्रूफ, चार, चार पाँच फोटो, ऐसी आपके सारे डॉक्यूमेंट लगेंगे। और आपके सारे एड्रेस प्रूफ आपको सैलरी स्टेटमेंट दिखाना पड़ेगा। ये भी हो सकता है कि आपको शो करना पड़ेगा कि हर महीने इतने अकाउंट में सैलरी आती है। तो यही था फ्रेंड्स एक डिटेल्ड वीडियो होंडा एस पी और आप कैसे इसे फाइनेंस करा सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी को ये अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ इसे लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। नीचे जो आपको लाल कलर का बटन दिख रहा है सब्सक्राइब का, उसको आप प्रेस कर दीजिए, कैसे भी ठोक दीजिए। और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी हो या कोई दिक्कत परेशानी आपको आ रही हो तो आप कमेंट में जरूर पूछ सकते हैं मेरे को, मैं आपको बिल्कुल रिप्लाई करूँगा। Thank you for watching this video, please subscribe.